Hello students, how are you? Myself Rajendra Verma, team chemistry. DCM test series श्रृंखला में आज हम लोग जनरल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का पेपर डिस्कस करने जा रहे हैं। शुरू करते हैं बेटा। सेक्शन ए से आपके पास जो क्वेश्चन है, सेक्शन ए में सिंगल चॉइस क्वेश्चंस आपको करने हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, the relative nucleophilicity in polar protic solvent. ध्रुवीय प्रोटिक विलायक में सापेक्ष नाभिक स्नेहिता हमें देखनी है। पोलर प्रोटिक सॉल्वेंट में आपको क्या कंसीडर करना होता है? नेगेटिवली चार्ज न्यूक्लियोफाइल का साइज जितना बड़ा होगा, न्यूक्लियोफिलिक जो डोनर एटम है उसका साइज जितना बड़ा होगा उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी उतनी ही ज्यादा हो जाएगी। ठीक है, तो ऑक्सीजन के रिस्पेक्ट सल्फर का साइज ज्यादा है और साइज इंक्रीज होगा तो पोलर प्रोटिक मीडियम में न्यूक्लियोफिलिसिटी भी इंक्रीज हो जाएगी। तो इन तीनों में से सबसे strong nucleophile in polar protic medium कौन सा रहेगा आपके पास? ए। अब इन दोनों की बात करें तो यहां पर सी जो है, ये सी आपके पास कुछ इस तरह की स्ट्रक्चर रखता है बेटा। तो सी में क्या है? लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, विस्थानीकृत है, नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइजेशन में पार्टिसिपेट कर रहा है, तो न्यूक्लियोफिलिसिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। तो इनमें से स्ट्रांग न्यूक्लियोफाइल कौन सा होगा बेटा? बी, और बी के बाद किसका नंबर आएगा? सी। ए, बी और सी आपके पास ये आंसर आ जाएगा। ठीक है। Imidazole has pKa 7 with respect to its conjugated acid with which N is protonated in this conjugated acid and why? अपने संयुग्मी अम्ल के सापेक्ष इमिडाजोल का pKa 7 है। इस संयुग्मी अम्ल में कौन सा नाइट्रोजन प्रोटोनित होता है और क्यों? ये इमिडाजोल की संरचना है और आपको देखना है कि इसमें कौन से नाइट्रोजन का प्रोटोनीकरण होगा, प्रोटोनेशन होगा और उसका रीजन क्या रहेगा। तो प्रोटोनेशन के लिए हमें क्या कंसीडर करना पड़ता है? बेसिक स्ट्रेंथ कंसीडर करनी पड़ती है। Strong base is always easily protonated. जो प्रबल क्षार होते हैं वो हमेशा आसानी से प्रोटोनीकृत हो जाते हैं बेटा। तो आप देखें यहां पर जो लोन पेयर है और यहां पर जो लोन पेयर है, इसमें से ये लोन पेयर कैसा है? डीलोकलाइज्ड है।
विस्थानीकृत है बेटा, ये ये लोन पेयर कैसा है? डीलोकलाइज्ड है, विस्थानीकृत है। और अगर लोन पेयर डीलोकलाइज्ड है, विस्थानीकृत है, तो बेसिक स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगी। इट मींस ये कैसा है? वीक बेस है, और इसको हम क्या कहेंगे? स्ट्रॉन्ग बेस कहेंगे as compare to this nitrogen. This is strong base as compare to this. अब यहां पर जो लोन पेयर है, ये लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, अनुनाद में भाग नहीं ले रहा है। तो अब इसके बेस पर हमें आंसर देना है। N1 because imidazole is an aromatic compound, नहीं बेटा। प्रोटोनेशन किसका होगा? इसका होगा। क्यों होगा? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग बेस है, तो ये आंसर नहीं है इसके अंदर। N1 because N1 तो आंसर आ ही नहीं रहा बेटा। N3 N1 ये भी कैंसिल हो गया, तो सिर्फ एक ही आंसर बचा आपके पास N3 because its lone pair does not participate in resonance. इसका लोन पेयर अनुनाद में भाग नहीं लेता है, इसलिए स्ट्रॉन्ग बेस है, और जो स्ट्रॉन्ग बेस है वो इजीली प्रोटोनेटेड हो जाएगा। Polarization of electron in acrolein may be written as, acrolein में इलेक्ट्रॉनों के ध्रुवीकरण को निम्न में से किस प्रकार से लिखा जा सकता है? ये आपके पास एक्रोलिन का स्ट्रक्चर है। अब देखें ये ग्रुप कैसा है, ये ग्रुप कैसा है बेटा? इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, इलेक्ट्रॉन आकर्षी समूह है। तो यहां से ये इलेक्ट्रॉन अपने साइड में विड्रॉ करेगा, विड्रॉ करेगा तो विड्रॉ करने से इस एंड पर कौन सा चार्ज रहेगा? नेगेटिव, और इस एंड पर कौन सा चार्ज रहेगा बेटा? पॉजिटिव। आप देख सकते हैं, इसका रेजोनेंस करके भी देख सकते हैं। ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर होगा, ये इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर होगा, तो C H two positive, C H double bond C H single bond O negative. तो ये वाली कंडीशन कहां पर अप्लाई हो रही है? फोर्थ में अप्लाई हो रही है। Next, among the following the least stable resonance structure, least stable, आप देखें इनमें से आपके according least stable resonance structure कौन सा होगा? यहां देखें, यहां पर ये आंसर आएगा बेटा, ये लीस्ट स्टेबल है। रीजन समझ में आ रहा है? Similar positive charge, similar positive charges are present on adjacent atoms, समान धनावेश निकटवर्ती परमाणुओं पर उपस्थित है, इसलिए इन पॉजिटिव और इन पॉजिटिव में क्या लगेगा? रिपल्शन लगेगा, प्रतिकर्षण लगेगा, और रिपल्शन स्टेबिलिटी को क्या करता है? डिक्रीज कर देता है। आंसर आ जाएगा first, due to repulsion between these two positive charge.
प्रोडक्ट विल बी, इस रिएक्शन में आपको प्रोडक्ट बताना है 1 mole HCl, simple acid base reaction की बात कर रहा हूं मैं, सिंपल एसिड बेस रिएक्शन की बात कर रहा हूं। तो HCl का H इनमें से कहां पर अटैक करेगा? जो स्ट्रॉन्ग बेस होगा। Strong base will be easily protonated, प्रबल क्षार आसानी से प्रोटोनीकृत हो जाता है। तो अब देखें यहां पर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, तो इन तीनों नाइट्रोजन और इस ऑक्सीजन में से ऑक्सीजन का प्रोटोनेशन नहीं होगा क्योंकि ऑक्सीजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इट मींस वीक बेस है, तो ऑक्सीजन छोड़ दो। अब ये तीन नाइट्रोजन देखें, यहां पर नाइट्रोजन कैसा है, इसका लोन पेयर डीलोकेलाइज्ड है, डीलोकेलाइज्ड है तो इसको हम क्या कहेंगे, वीक बेस कहेंगे, दुर्बल क्षार कहेंगे। इसका प्रोटोनेशन भी यहां पर नहीं होने वाला है। इन दोनों की बात करें, यहां पर भी लोन पेयर का डीलोकेलाइजेशन हो रहा है, तो ये नाइट्रोजन भी कैसा है, वीक बेस है, तो इसका भी प्रोटोनेशन नहीं होगा, इसका भी प्रोटोनेशन नहीं होगा, इस NH2 का प्रोटोनेशन होगा। ऐसा आंसर आपको इनमें से कहां पर दिया गया है? देखो बेटा आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा। क्लियर है? Strong base is easily protonated, प्रबल क्षार आसानी से प्रोटोनीकृत होता है, तो इन चार जगह में से ये सबसे स्ट्रॉन्ग बेस है, इसलिए यहां पर प्रोटोनेशन होगा क्योंकि मैंने आपको यहां पर 1 मोल प्रोवाइड करवा रखा है। ठीक है। Most contributing structure in nitroethene, आप कैसे चेक करते हैं कौन सी स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन कम होगा और कौन सी स्ट्रक्चर का कंट्रीब्यूशन ज्यादा होगा, कौन सी संरचना का योगदान कम होगा, कौन सी संरचना का योगदान ज्यादा होगा। Most stable resonance structure has maximum contribution while least stable resonance structure has less contribution. सबसे ज्यादा स्थायी अनुनादी संरचना का योगदान सबसे ज्यादा होता है, सबसे कम स्थायी अनुनादी संरचना का योगदान सबसे कम होता है। तो मैं आपसे इनडायरेक्ट फॉर्म में ये पूछ रहा हूं कि which one is most stable resonance structure, मैं इनडायरेक्ट फॉर्म में आपसे यही पूछ रहा हूं। तो मोस्ट स्टेबल रेजोनेंस स्ट्रक्चर इसमें से कौन सा होगा? ये रहेगा बेटा। रीजन समझ में आ रहा है आपको? रीजन समझ में आ रहा है इसमें बेटा? सीधी सी बात है, देखो एक तो यहां पर नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स ज्यादा हैं इनके रिस्पेक्ट, नंबर ऑफ चार्ज भी कम है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड बढ़ने से स्टेबिलिटी बढ़ जाती है।
Stability of resonance structure, अनुनादी संरचना का स्थायित्व बढ़ जाता है, इंक्रीज हो जाता है। कब? जब number of pi bonds, pi बंधों की संख्या क्या होगी? बढ़ेगी। चार्जेस क्या होने चाहिए? कम से कम होने चाहिए। पाई बॉन्ड सबसे ज्यादा हो, चार्ज सबसे कम हो, तो रेजोनेंस स्ट्रक्चर सबसे ज्यादा स्टेबल होती है। तो इसके बेस पर आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आंसर आ जाएगा। Deprotonation will be fastest. Deprotonation, विप्रोटोनीकरण fast होना चाहिए। ये कैसे चेक करेंगे? एसिड स्ट्रेंथ से। किससे चेक करेंगे? एसिड स्ट्रेंथ से। आपके पास ये कोई एसिड है, ठीक है, अम्ल है ये कोई, इसका डीप्रोटोनेशन करना है तो यहां पर क्या बनेगा? कॉन्जुगेटेड बेस, संयुग्मी क्षार बनेगा बेटा। तो एसिड स्ट्रेंथ जो है आपके पास, एसिड स्ट्रेंथ, अम्ल सामर्थ्य डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है? स्टेबिलिटी ऑफ कॉन्जुगेटेड बेस के बेटा। जिसका कॉन्जुगेटेड बेस जितना ज्यादा स्टेबल होगा उसकी एसिड स्ट्रेंथ उतनी ही ज्यादा होगी, और जो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा वो इजीली डीप्रोटोनेट हो जाएगा, आसानी से विप्रोटोनीकरण हो जाएगा। अब देखते हैं यहां पर देखो, इसका H अगर मैं यहां से रिमूव करूंगा तो यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा, इसका H remove करूंगा तो यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा, इसका H remove करूंगा तो कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आएगा, इसका H remove करूंगा तो यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा। अब आप देखें कौन सा नेगेटिव चार्ज सबसे ज्यादा स्टेबल है। कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी देखनी है। यहां देखो बेटा, रेजोनेंस हो रहा है, तो this negative charge is stabilized by resonance. It means this conjugated base is most stable as compared to these three. It means beta. तो your answer is beta group. Beta group will be deprotonate easily. Beta समूह का विप्रोटोनीकरण आसानी से होगा। रीजन समझ में आ रहा है? Which of the following pair can show minus I as well as plus M? कौन सा युग्म माइनस आई और प्लस एम दोनों, माइनस आई भी होने चाहिए और प्लस आई भी होना चाहिए। तो बेटा इसमें गड़बड़ हो गया, क्योंकि इसका माइनस आई तो है लेकिन प्लस एम नहीं है। इसमें इन दोनों के लिए माइनस आई भी है प्लस एम भी है। यहां क्या गड़बड़ हो गई, इन दोनों के लिए क्या होता है बेटा, प्लस आई प्लस एम।
इसमें इन दोनों में क्या होता है बेटा? माइनस आई माइनस एम, तो आपके पास होना चाहिए minus I plus M, minus I plus M. Your answer is second. Next question, which of the following compound possesses the carbon hydrogen bond with lowest bond dissociation energy? Carbon hydrogen bond with lowest bond dissociation energy कैसे चेक करेंगे? इसके लिए क्या करना आपको? बॉन्ड एनर्जी पूछ रहा है ये, bond dissociation energy means bond energy, bond energy of CH bond, stability of carbon free radical. CH बंध की बंध ऊर्जा समानुपाती होता है मुक्त मूलक, कार्बन मुक्त मूलक के स्थायित्व, व्युत्क्रमानुपाती होता है कार्बन मुक्त मूलक के स्थायित्व के। इसकी स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी बॉन्ड एनर्जी उतनी ही कम हो जाएगी, स्टेबिलिटी बढ़ेगी फ्री रेडिकल मुक्त मूलक की, बॉन्ड एनर्जी कम होगी। तो आपको इनका क्या करना है, इन चारों से फ्री रेडिकल बना के देखना है। किसको रिमूव करके? कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड को रिमूव करके, होमोलाइसिस, समांश विखंडन से। तो आपके पास जो आंसर आएगा वो टोलुइन आएगा बेटा, आपके पास आंसर आएगा टोलुइन आएगा। उसका रीजन है, टोलुइन में जब आप यहां पर होमोलाइसिस अप्लाई करेंगे तो resonance stabilised benzyl free radical मिलेगा बेटा, resonance stabilised benzyl free radical. Your answer is toluene. Which of the following is most stable? सबसे ज्यादा स्थायी आपको कौन सा लग रहा है? कार्बेनाइन है, यहां पर क्या है? Plus I effect. Plus I क्या करता है? इसको डिस्टेबलाइज करता है, इसके स्टेबिलिटी को कम कर देता है, स्थायित्व को घटा देता है। यहां पर इसमें क्या लगा हुआ है? Minus I effect. Minus I effect stability को क्या करेगा? इंक्रीज करेगा। यहां पर भी माइनस आई इफेक्ट है, स्टेबिलिटी को इंक्रीज करेगा, लेकिन but there is also a back bonding resonance, पश्च आबंधन अनुनाद है, या कह सकते हैं there is also delocalisation of negative charge. यहां पर ऋणावेश का विस्थानीकरण भी है। क्यों है, समझें जरा इसको।
ये आपके पास क्लोरीन के पास क्या है, वैकेंट डी ऑर्बिटल है। क्लोरीन में क्या है, वैकेंट डी ऑर्बिटल है, और ये फुलफिल्ड आपके पास ऑर्बिटल प्रेजेंट है, तो ये इसको क्या करेगा, लोन पेयर डोनेट करेगा और एक पाई बॉन्ड बना देगा। बात समझ में आई? तो नेगेटिव चार्ज कार्बन से किस पर डिलोकलाइज हो जाएगा, क्लोरीन पर डिलोकलाइज हो जाएगा। तो इनमें से मोस्ट स्टेबल आंसर कौन सा जाएगा, फोर्थ जाएगा बेटा। रीजन समझ में आ रहा है? रीजन आपको दिया जा सकता है ड्यू टू बैक बॉन्डिंग, पश्च आबंधन, ये भी सही रहेगा। Due to delocalisation of negative charge, ऋणावेश के विस्थानीकरण से, ये भी इसका आंसर सही जाएगा। बैक बॉन्डिंग किसमें हो रहा है, यहां पर आपके पास है टू पी ऑर्बिटल और यहां पर आपके पास है three D orbital. Compare the basic strength of following compound, निम्न यौगिकों के क्षार सामर्थ्य की तुलना करनी। बेसिक स्ट्रेंथ, बेसिक स्ट्रेंथ कैसे डिसाइड होती है बेटा? Basic strength directly proportional electron density, electron घनत्व जो है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ेगी, बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को कौन बढ़ाता है? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप बढ़ाता है। घटाता कौन है? Electron withdrawing group. देखो, और आपको क्या ध्यान रखना है, आपको ध्यान रखना है कि बेसिक स्ट्रेंथ जो है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर भी डिपेंड करती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी तो बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी बेसिक स्ट्रेंथ, या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है। रीजन है sp2 hybridisation, sp2 hybridisation, sp2 hybridisation, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम है, तो ये कॉन्सेप्ट तो काम नहीं आएगा, हमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी देखनी पड़ेगी। देखो इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है बेटा, देखो ऐसे, और नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो रहा है, इसमें भी लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है बेटा। If lone pair is delocalised then basic strength will be decreased. यदि लोन पेयर का विस्थानीकरण होता है तो क्षार सामर्थ्य कम हो जाएगी। तो क्या करेंगे, इसका डीलोकलाइजेशन नहीं है, तो सबसे स्ट्रांग बेस कौन सा हुआ, यहां इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा है, यहां पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी सबसे ज्यादा है तो बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा है। यहां डीलोकलाइजेशन ज्यादा है, डीलोकलाइजेशन ज्यादा है तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या हो गई, डिक्रीज हो गई। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगी तो बेसिक स्ट्रेंथ भी डिक्रीज हो जाएगी। C and B, A C B, answer is second. बात समझ में आ रही है? यहां डीलोकलाइजेशन ज्यादा है बेटा, और इफेक्टिव भी है क्योंकि नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के पास जा रहा है जहां पर वो स्टेबल हो जाएगा। In which of the following compound the CCl bond ionization shall give most stable carbocation? निम्नलिखित में से किस यौगिक में सीसीएल आबंध आयनीकरण सर्वाधिक स्थायी कार्बधनायन देगा? पहले तो आपको इसका आयनाइजेशन करना है। इसका आयनाइजेशन करेंगे तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसका आयनाइजेशन करेंगे यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसका आयनाइजेशन करेंगे यहां पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा बेटा, इसका आयनाइजेशन करेंगे यहां पर पॉजिटिव चार्ज। अब देखो इनमें से कौन सा कार्बोकैटायन सबसे ज्यादा स्टेबल है, कौन सा है बेटा? Second. Resonance stabilized, hyperconjugation stabilized. In pyrrole electron density is maximum on. अब देखिए कौन सी पोजीशन पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम। अब मैं इसके लिए रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनाता हूं, ये यहां से यहां ट्रांसफर होगा, ठीक है। तो आपके पास जो रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी वो क्या बनेगी, ध्यान से देखना। ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनी और इसके पास पॉजिटिव चार्ज आएगा। नेक्स्ट रेजोनेंस स्ट्रक्चर देखें आप, नेक्स्ट रेजोनेंस स्ट्रक्चर आपके पास कुछ ऐसा होगा। अब इन दोनों रेजोनेंस स्ट्रक्चर को देखो, पॉजिटिव चार्ज नाइट्रोजन के पास है, नेगेटिव चार्ज कार्बन के पास है, दोनों स्ट्रक्चर में चार्ज का एटम सिमिलर है, nitrogen nitrogen positive, carbon carbon negative. ऐसे केस में हम डिस्टेंस को कंसीडर करते हैं। On increasing distance between opposite charges stability decreases. विपरीत आवेशों के मध्य दूरी बढ़ने से स्थायित्व तो कम हो जाता है। तो ये कैसा है? लेस स्टेबल, और ये कैसा है? मोर स्टेबल बेटा। तो ये कौन सी पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है? सेकंड पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां पर ज्यादा हुई? सेकंड पोजीशन पर। एक तो हमारे पास सेकंड, अब सेकंड यहां पर भी है, सेकंड यहां पर भी है, सेकंड यहां पर भी है, तो ये तो आंसर रिजेक्ट हो गया। अब दूसरा क्या ऑप्शन हो सकता है उसके लिए देख लेते हैं हम। देखो बेटा, अब हम क्या करते हैं, ये रेजोनेंस ऐसे करते हैं। ऐसा अगर आप रेजोनेंस करेंगे तो यहां पर ये रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनेगी। इसके बाद नेक्स्ट, अब इन दोनों स्ट्रक्चर को कंपेयर करो, which one is more stable? This one is more stable due to minimum distance between opposite charge. विपरीत आवेशों के बीच में दूरी सबसे कम है, इसलिए इसका स्थायित्व तो इससे ज्यादा है, इससे तो ज्यादा है ना। तो ये कौन सी पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है? फिफ्थ पोजीशन पर नेगेटिव चार्ज है, two and fifth, your answer is first. ठीक है। Paragraph, bond length is affected by resonance. Chloroethene is found by measurement to have a carbon chlorine distance of 1.69 angstrom. This is shorter carbon chlorine bond length as expected. बंध लंबाई अनुनाद से प्रभावित होती है। क्लोरोएथीन को माप से 1.69 एंगस्ट्रॉम की कार्बन क्लोरीन बंध लंबाई के रूप में पाया जाता है। यह अपेक्षा के अनुरूप बंध लंबाई नहीं है। मतलब आपको यहां पर क्या कंसीडर करना है कि बॉन्ड लेंथ पर रेजोनेंस का इफेक्ट होता है, या तो बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी या फिर बॉन्ड लेंथ घट जाएगी। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन हमें देखने हैं बेटा। Which of the following has shortest carbon chlorine bond length? Bond length of single bond is decreased due to resonance. अनुनाद के कारण एकल बंध की लंबाई कम हो जाती है। Bond length of double bond is decreased due, bond length of double bond is increased due to resonance. द्विबंध की बंध लंबाई अनुनाद के कारण बढ़ जाती है। सिंपल सा काम है, ठीक है। तो देखो यहां पर कोई रेजोनेंस नहीं है, प्योर सिंगल बॉन्ड है। यहां रेजोनेंस है, रेजोनेंस होगा तो यहां डबल बॉन्ड बनेगा, डबल बॉन्ड बनेगा तो लेंथ कम हो जाएगी। यहां भी रेजोनेंस होगा बेटा, यहां भी रेजोनेंस होगा, और रेजोनेंस होगा तो डबल बॉन्ड आएगा, यहां पर लेंथ कम होगी, रेजोनेंस इंक्रीज होगा, डबल बॉन्ड कैरेक्टर इंक्रीज होगा, बॉन्ड लेंथ डिक्रीज होती चली जाएगी, आपका आंसर थर्ड आ जाएगा। Next fifteenth question, arrange the following decreasing order of carbon nitrogen bond length. कोई सेम, यहां कोई रेजोनेंस नहीं है बेटा, ठीक है, यहां पर रेजोनेंस है, यहां पर भी रेजोनेंस है, यहां पर भी रेजोनेंस है, रेजोनेंस यहां ज्यादा है, रेजोनेंस जितना ज्यादा होगा डबल बॉन्ड कैरेक्टर ज्यादा होगा, बॉन्ड लेंथ उतनी ही कम हो जाएगी। इसकी लेंथ सबसे ज्यादा है और इसकी लेंथ सबसे कम है, तो ए में सबसे ज्यादा लेंथ है, फिर बी का नंबर आएगा और फिर सी का नंबर आएगा, ए बी सी, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट पैराग्राफ में देखें, विच ऑफ द ए आपको ये कंसीडर करना है कंपाउंड, इस कंपाउंड से रिलेटेड दो क्वेश्चन आपके पास है। Which of the following represent most acidic, most acidic कौन सा है बेटा? ये होता है एसिडिक स्ट्रेंथ, ये रहता है आपके पास एसिडिक स्ट्रेंथ बेटा, ठीक है। और इस एसिडिक स्ट्रेंथ में आपको क्या करना है, इस एसिडिक स्ट्रेंथ में आपको देखना है most acidic OH group, OH group देखें आप तो OH ग्रुप डी पर आपके पास आ रहा है, फोर्थ आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम इसमें, नेक्स्ट पैराग्राफ, आपको इस कंपाउंड को कंसीडर करना है और इससे रिलेटेड कुछ एक क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं। कैसे आपको देखना है, मोस्ट एसिडिक साइट आपको देखनी है, सबसे अधिक अम्लीय कौन सा है। तो इसमें आपके पास ध्यान रखना है ट्रिपल बॉन्डेड कार्बन हाइड्रोजन, इसके इससे ज्यादा एसिडिक NH बॉन्ड, इससे ज्यादा एसिडिक OH, ये है एसिड स्ट्रेंथ, अम्ल सामर्थ्य। तो OH group is most acidic in this compound, most acidic, most acidic OH। Answer क्या आ जाएगा बेटा आपके पास, डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, where will the protonation take place first, कौन सी जगह पर प्रोटोनीकरण सबसे पहले होगा? प्रोटोनीकरण सबसे पहले वहां होगा जहां पर बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा है, क्षार सामर्थ्य जहां पर सबसे ज्यादा है। तो प्रोटॉन कहां कहां पर ऐड हो सकता है, सबसे स्ट्रॉन्ग बेस आपके पास कौन सा रहेगा बेटा, NH2, NH2 सबसे स्ट्रॉन्ग बेस रहेगा, तो ई सेकंड आंसर आ जाएगा।
Next paragraph, aromatic compounds are those that meet the following criteria. Aromatic यौगिक वे हैं जो निम्नलिखित मानदंडों को पूरा करते हैं। The structure must have cyclic containing delocalized four n plus two pi electron, संरचना चक्रीय होनी चाहिए और उसमें four n plus two pi इलेक्ट्रॉनों का विस्थानीकरण होना चाहिए, ये कंडीशन है। दूसरी, each atom in the ring must have unhybridized p orbital, तभी वहां पर रेजोनेंस हो पाएगा। Unhybridized p orbital must overlap, pi bond बनाने के लिए जरूरी है ये। और स्ट्रक्चर मस्ट बी प्लेनर, यानी कि each atom of the structure should be sp2 hybridized. चक्रीय संरचना के प्रत्येक परमाणु का संकरण sp2 होना चाहिए। और एक कंडीशन इसमें और दी है, एंटी एरोमेटिक में क्या होता है, फोर एन पाई इलेक्ट्रॉन होते हैं। शर्तें तो ये रहती हैं, सिर्फ इसको चेंज करके क्या ले आता है, four n pi electron. Four n plus two pi electron का मतलब आपके पास क्या होने चाहिए, टू पाई इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। एन की वैल्यू आपको क्या करनी है, इसमें जीरो वन टू थ्री हो सकती है। Two pi electron, six pi electron, ten pi electron, ये सब एरोमेटिक कैरेक्टर के लिए होते हैं। और इसमें एन का वैल्यू क्या होता है बेटा, इसमें एन का वैल्यू वन टू थ्री होता है, तो इसमें क्या आएगा, four pi electron, eight pi electron, twelve pi electron, ये सब किसमें आते हैं, एंटी एरोमेटिक में आते हैं। Anti aromatic compounds are less stable as compare to aromatic and non aromatic. Generally anti aromatic compounds are not found at room temperature. देखें इस पैराग्राफ से रिलेटेड आपके पास क्या क्वेश्चन है, which of the following compound is aromatic. Aromatic कौन सा है ये देखना है। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं इसका हाइब्रिडाइजेशन कैसा हो गया बेटा, sp3, और यहां पर पाई इलेक्ट्रॉन कितने हैं, फोर पाई, तो ये तो एरोमेटिक नहीं है। यहां पर देखें कितने इलेक्ट्रॉन हैं, फोर पाई। हमारे पास क्या होने चाहिए, two pi, six pi, ten pi, ये ऐसे इलेक्ट्रॉन होने चाहिए एरोमेटिक कैरेक्टर के लिए। तो ये आंसर भी आपके पास नहीं आएगा। यहां पर देखें, यहां पर एक लोन पेयर भी होता है, तो two pi, two pi, two pi, six pi electron, और आप किसी भी कार्बन को चेक कर सकते हैं, किसी भी कार्बन को चेक कर सकते हैं और किसी भी नाइट्रोजन को चेक कर सकते हैं, तो ये स्ट्रक्चर कैसी मिलेगी आपको, प्लेनर मिलेगी। यहां पर भी गड़बड़ हो रहा है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन तो है, लेकिन ये कैसा है बेटा, sp3 है, प्लेनर नहीं है। साइक्लिक स्ट्रक्चर में जो भी एटम होंगे उनका हाइब्रिडाइजेशन sp2 होना चाहिए, और यहां पर गड़बड़ कर दिया sp3, और answer is third. Which of the following is anti aromatic? Anti aromatic के लिए क्या कंडीशन बताई थी मैंने आपको, फोर एन पाई, तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, एट पाई इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, लेकिन कंडीशन है cyclic structure must be planar, cyclic structure must be planar, ये कंपलसरी कंडीशन है। तो यहां पर sp2, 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 sp2 है और फाइव, फोर पाई इलेक्ट्रॉन है।
यहां पर एट पाई इलेक्ट्रॉन है, लेकिन इसकी ये स्ट्रक्चर नहीं है, इसकी एक्चुअल स्ट्रक्चर बेटा टब शेप में होती है। साइक्लो ऑक्टा टेट्राईन टब शेप में स्ट्रक्चर रखता है, जो कि प्लेनर नहीं है, तो डीलोकलाइजेशन यहां पर नहीं होगा, ये आंसर नहीं आएगा। लग तो रहा है ना, लेकिन ये टब शेप में है। यहां पर आपके पास यहां गड़बड़ हो गई, sp3, ये भी आंसर नहीं आएगा, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। योर आंसर इज फर्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट सेक्शन बी है, वन और मोर देन वन आपके पास करेक्ट आंसर हो सकते हैं। Correct order of stability for resonance structure, अब करेक्ट ऑर्डर है यहां पर देखते हैं हम। यहां पर देखें नंबर ऑफ पाई बॉन्ड्स कितने हैं, टू पाई बॉन्ड है, और यहां पर आपके पास नंबर ऑफ पाई बॉन्ड क्या है, वन पाई बॉन्ड है। ये जो कार्बन है पॉजिटिवली चार्ज्ड, ये इनकम्प्लीट ऑक्टेट के साथ है, इनकम्प्लीट ऑक्टेट के साथ है, तो ये स्ट्रक्चर मोर स्टेबल है, ये लेस स्टेबल है। सही क्रम पूछा है आपसे, करेक्ट ऑर्डर पूछा है, ये ऑर्डर करेक्ट है बेटा आपका। यहां पर देखें नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन के पास है, इसमें नेगेटिव चार्ज कार्बन के पास है। If negative charge is present at more electronegative atom then the structure will be stable. यदि ऋणावेश अधिक विद्युत ऋणी परमाणु पर है तो वह संरचना अधिक स्थायी होगी। This is also correct order. यहां पर क्या प्रॉब्लम है, यहां पर प्रॉब्लम यह है, दोनों एरोमेटिक है, पॉजिटिव चार्ज कार्बन के पास, पॉजिटिव चार्ज कार्बन के पास, negative charge carbon, negative charge carbon. मैंने आपको जो है बताया है कि अगर आपके दो रेजोनेंस स्ट्रक्चर हैं और दोनों में पॉजिटिव चार्ज सेम एटम पर प्रेजेंट है, नेगेटिव चार्ज भी सेम एटम पर प्रेजेंट है, तो उस केस में हमें डिस्टेंस कॉन्सेप्ट अप्लाई करना होगा। On increasing distance, on increasing distance between opposite charges, stability of resonance structure decreases. यदि दो विपरीत आवेशों के बीच दूरी बढ़ती है, दूरी बढ़ती है तो स्थायित्व कम हो जाएगा। यहां देखो दूरी कम है और यहां दूरी ज्यादा है, तो ऑर्डर ये होना चाहिए था, ये गलत हो गया। यहां पर देखें क्या है, पाई बॉन्ड दोनों में सेम है, लेकिन इसमें चार्ज है, इसमें चार्ज नहीं है। Stability of resonance structure directly proportional number of pi bonds, but inversely proportional number of charges. जितने ज्यादा चार्ज बढ़ाओगे स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो जाएगी। तो ये ऑर्डर ऐसा होना चाहिए था, ये भी गलत है। फर्स्ट भी करेक्ट है और सेकंड भी करेक्ट है बेटा। In which of the following bases are written in increasing order of basic strength? Increasing order of basic strength बेटा, क्षार सामर्थ्य का बढ़ता क्रम देखें तो डीलोकलाइज्ड, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज हो गई, वीक बेस लोकलाइज्ड, लेकिन ये नेगेटिव चार्ज है। Anion is always strong base as compare to neutral molecule, ये सही है। ये एनायन है इसलिए स्ट्रॉन्ग बेस है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है। लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करेगा, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगी, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डिक्रीज होगी तो बेसिक स्ट्रेंथ भी डिक्रीज हो जाएगी। ये ऑर्डर करेक्ट दिया हुआ है। यहां पर कहीं कोई डीलोकलाइजेशन नहीं है, लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कॉन्सेप्ट काम आएगा। लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास बेसिक स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के पास बेसिक स्ट्रेंथ कम होती है, तो ये भी करेक्ट ऑर्डर है। यहां पर देखें तो यहां ये गड़बड़ हो गया बेटा, देखो इसका ऑर्डर क्या होना चाहिए था, इसको मान लो मैं ए मान लेता हूं, इसको मैं बी मान लेता हूं, इसको मैं सी मान लेता हूं, तो बेसिक स्ट्रेंथ आपके पास होनी चाहिए थी ए, सी और बी, ऐसा होना चाहिए था, तो ये गलत हो गया। यहां पर देखें कार्बन ऑक्सीजन ऑक्सीजन, तो पहले तो कार्बन बिल्कुल सही है, ऑक्सीजन, इसका ऑक्सीजन ये देखो यहां पर डीलोकलाइजेशन है, इसके अंदर यहां पर डीलोकलाइजेशन है और साथ में क्या प्रेजेंट है, electron withdrawing group. Electron withdrawing group क्या करेगा, बेसिक स्ट्रेंथ को डिक्रीज करेगा। It means it is a correct order. बात समझ में आ गई? ऑक्सीजन और कार्बन में से कौन सा ज्यादा होगा? कार्बन, क्योंकि कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है। Which of the following is are correct decreasing order of acid strength? Acid strength का आपको डिक्रीजिंग ऑर्डर देखना है, अम्ल सामर्थ्य का घटता हुआ क्रम देखना है आपको बेटा। यहां पर ऑर्थो इफेक्ट है और यहां पर माइनस एम है। ऑर्थो इफेक्ट, ऑर्थो प्रभाव माइनस एम, यहां पर ऑर्थो ही है, यहां पर कुछ नहीं है, तो ये तो करेक्ट ऑर्डर है। ये गड़बड़ हो गया, इसको यहां आना चाहिए था। Ortho effect, ortho effect, size बढ़ेगा, ऑर्थो इफेक्ट बढ़ेगा, एसिड स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, ये भी करेक्ट है, ये तो करेक्ट है ही, इसमें कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, कोई कहीं प्रॉब्लम नहीं ना। यहां पर क्या है, प्लस एम इफेक्ट, यहां पर क्या है, plus M effect, plus M effect increase होगा, एसिड स्ट्रेंथ डिक्रीज हो जाएगा। फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ इसमें करेक्ट ऑप्शन है बेटा। Which of the following is are incorrect statement? असत्य कथन पूछना है। This is less acidic than this, ये इससे वीक एसिडिक है, दुर्बल अम्लीय है, बिल्कुल सही है क्या? इसमें, इसमें देखो क्या लग रहा है, ये अपना H प्लस रिलीज करेगा, एनायन बनाएगा और ये एनायन हाइड्रोजन बॉन्ड के थ्रू स्टेबल होगा। इसका मतलब ये स्ट्रॉन्ग एसिड है, ये वीक एसिड है, तो ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है, आपको बताना है इनकरेक्ट, असत्य कथन, तो ये तो आंसर नहीं होगा, ये आंसर नहीं होगा। Is less basic than this, ये गलत हो गया बेटा। इसमें कौन सा इफेक्ट लग रहा है? SIP, steric inhibition of protonation. Steric inhibition of protonation से बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, ये वीक बेसिक होगा, ये नहीं, तो incorrect. NO2 is having less minus I than F, ये भी गलत है, ये भी आंसर आ जाएगा। NH3 plus has, ये भी गलत है, तो आंसर क्या आएगा? Second, third and fourth. Which of the following order correctly depict the decreasing order of stability of carbon anions? Carbon anion के स्थायित्व का घटता सही क्रम कौन सा है? देखिए तो ये गड़बड़ कर रहा है बेटा, यहां पर, यहां रेजोनेंस हो रहा है ना, देखो ध्यान से, रेजोनेंस की वजह से नेगेटिव चार्ज का डीलोकलाइजेशन होगा, नेगेटिव चार्ज का डीलोकलाइजेशन होगा तो एनायन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, तो यहां इसकी वजह से ये गड़बड़ हो गया। यहां पूछा है सही क्रम, तो ये तो नहीं आंसर आ सकता। यहां पर क्या है देखो बेटा, ध्यान से देखो बेटा, ये देखो हो रहा रेजोनेंस, ये नेगेटिव चार्ज यहां भी डीलोकलाइज्ड है, यहां पर भी डीलोकलाइज्ड है, यहां पर भी डीलोकलाइज है, डीलोकलाइजेशन बढ़ेगा, एनायन स्टेबिलिटी बढ़ जाएगी। तो यहां पर तीन सी एच ओ है, यहां दो है, तो इसके रिस्पेक्ट ये तो ये तो करेक्ट है। इसमें यहां पर क्या रहेगा बेटा, सी, अभी देखो इसमें ये क्या है, थ्री डी ऑर्बिटल, ये two P orbital, back bonding हो गई, रेजोनेंस हो रहा है, ठीक है। इसमें एस पी और इसमें एस पी थ्री, एस पी क्या है, more electronegative, more electronegative atom पर नेगेटिव चार्ज स्टेबल होता है, तो ये ऑर्डर भी करेक्ट दिया हुआ है। यहां पर plus I plus I plus I, और आप सबको पता होगा अच्छी तरह से plus I C T three में ज्यादा होता है, फिर सी डी थ्री आएगा, फिर सी एस थ्री आएगा। और प्लस आई इफेक्ट जितना ज्यादा होगा, प्लस आई इफेक्ट जितना ज्यादा होगा, एनायन स्टेबिलिटी उतनी ही कम हो जाएगी। दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, तो ये भी आपके पास करेक्ट ऑर्डर है। तो आंसर सेकंड भी है, थर्ड भी है और फोर्थ भी है।
Select true statement, सही कथन को चुनना है। C S three C O O is more stable than this, देखें तो ऐसा है क्या? These two are identical resonance structures. और इसमें देखें तो these two are not identical resonance structures. This means these are stable resonance structures. तो C S three C O O negative is more stable than this, correct? बात समझ में आ रही है क्यों है ये? क्योंकि इसकी रेजोनेंस स्ट्रक्चर कैसी है? आइडेंटिकल है, इसलिए ये मोर स्टेबल रेजोनेंस स्ट्रक्चर होगी as compare to this. Reacts with K H, K positive H negative, तो यहां H नेगेटिव क्या है बेटा? बेस है, ये इसमें से H प्लस को रिलीज कर लेगा, तो रिजल्ट क्या रहेगा? ये कंपाउंड कैसा है? Aromatic. Reacts with K H and form an aromatic product, ये भी सही है, ठीक है। C S three C O O, C S three C O C S two, देखते हैं C S three C O C H two negative, effective resonance, negative charge carbon से ऑक्सीजन पर ट्रांसफर हो रहा है, लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव से मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम पर ट्रांसफर हो रहा है, effective resonance. Resonance, but this resonance is not effective like this. इसमें अनुनाद तो हो रहा है लेकिन ये इसकी तरह से प्रभावी नहीं है। तो इन दोनों में से ज्यादा स्टेबल कौन सा होगा? ये होगा, ये ज्यादा स्टेबल होगा। यहां लिखा है लेस स्टेबल, जबकि ये क्या होना चाहिए? मोर स्टेबल। ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया बेटा। स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल, इसका तो ये नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में जाएगा और नेगेटिव चार्ज रेजोनेंस में जाता है, लोन पेयर रेजोनेंस में जाता है, बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, न्यूक्लियोफिलिक स्ट्रेंथ कम हो जाती है, तो ये स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकता है बेटा? Answer first and second.
Which of the following acidic strength represented are true orders? Meta methoxy, meta position पर मिथॉक्सी है तो यहां पर माइनस आई इफेक्ट काम कर रहा होगा। पैरा पोजीशन पर मिथॉक्सी है तो यहां पर प्लस एम इफेक्ट काम कर रहा होगा। Minus I effect acid strength को इंक्रीज करता है, plus M effect acid strength को डिक्रीज करता है, तो ये ऑर्डर तो सही है। ऑर्थोनाइट्रोबेंजोइक एसिड, तो इसमें क्या लगेगा बेटा? ऑर्थो इफेक्ट, ठीक है। पैरानाइट्रोबेंजोइक एसिड, इसमें क्या लगेगा? माइनस एम, यहां क्या लगेगा? माइनस आई। तो ऑर्थो इफेक्ट की वजह से सबसे स्ट्रांग एसिडिक तो यही होगा, फिर माइनस आई माइनस एम में से माइनस एम वाला स्ट्रॉन्ग एसिडिक होगा ये, तो ये ऑर्डर भी आपके पास करेक्ट है। ऑर्थोनाइट्रोफिनॉल, पैरानाइट्रोफिनॉल, अब यहां पर एक थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है बेटा। यहां पर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होने से ये डीप्रोटोनेट इजीली नहीं हो पाता है, इसलिए ये ऑर्डर गलत हो गया, इसको पहले आना चाहिए था। Meta hydroxy minus I benzoic, para hydroxy plus M, तो ये भी करेक्ट है। तो फर्स्ट भी करेक्ट है, सेकंड भी करेक्ट है और फोर्थ भी करेक्ट है बेटा। In which hyper conjugation is not possible, अति संयुग्मन किसमें नहीं हो सकता। हाइपर कॉन्जुगेशन के लिए क्या होना चाहिए? ऐसी कोई कंडीशन होनी चाहिए, sp3 hybridized alpha, sp3 hybridized alpha, sp3 hybridized alpha, और यहां पर हाइड्रोजन होना चाहिए, तभी हम डीलोकलाइजेशन कर पाएंगे। तो इसमें अल्फा हाइड्रोजन जीरो, इसमें अल्फा हाइड्रोजन जीरो, तो यहां पर भी हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, यहां पर भी at least one alpha hydrogen तो होना चाहिए ना। इसमें अल्फा हाइड्रोजन जीरो, इसमें अल्फा हाइड्रोजन थ्री, तो आपका जो आंसर आएगा, आपको पूछा है नॉट पॉसिबल, नॉट पॉसिबल है ना, तो आपका आंसर क्या आएगा? फर्स्ट आएगा, सेकंड आएगा और थर्ड आएगा। ये आंसर आपका नहीं आएगा। बात समझ में आ रही है? इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन जीरो, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन जीरो, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन नहीं है, alpha hydrogen zero. Hyper conjugation not possible पूछा है, तो इसमें भी नॉट पॉसिबल है, इसमें भी नॉट पॉसिबल है, इसमें भी नॉट पॉसिबल है। आंसर आएगा first, second and third. Clear?
In which delocalization of positive charge is possible, धनावेश का विस्थानीकरण, यानी कि पॉजिटिव चार्ज रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो यहां तो नहीं आएगा, sp3 है, ये तो गड़बड़ हो जाएगा। और अगर तुमने कर भी दिया तो नाइट्रोजन की वैलेंसी 5 नहीं हो सकती, यहां तो हो सकता है ना। फॉस्फोरस के लिए 5 वैलेंसी पॉसिबल है, positive charge delocalised, positive charge delocalised, positive charge delocalised, तो ये आंसर नहीं आएगा। In which delocalization of positive charge is possible, तो आंसर क्या आएगा? Second, third and fourth. Select the correct statement about pyridine. Pyridine के बारे में सही कथन आपको बताना है। पायरिडीन की स्ट्रक्चर कुछ इस तरह की रहती है बेटा। Pyridine has aromatic character, correct. Correct statement ही बताना आपको, सही कथन ही तो बताना है। Nitrogen in pyridine is sp2 hybridized, बिल्कुल correct, sp2 hybridized. Pyridine is strong base than pyrrole, pyrrole की ये स्ट्रक्चर होती है बेटा, ये वीक बेस, ये strong base. Pyridine is strong base than pyrrole, ये भी करेक्ट है। Lone pair of nitrogen is delocalised, ये गलत है। पायरिडीन का लोन पेयर रेजोनेंस में पार्टिसिपेट नहीं करता है तो डीलोकलाइज नहीं हुआ, विस्थानीकृत नहीं हुआ। तो answer first, second and third. Incorrect order of stability of carbocations, ठीक है, यहां गड़बड़ हो गई बेटा, इसको यहां आना चाहिए था, रेजोनेंस ज्यादा है, ये गड़बड़ हो रहा है, ये भी गड़बड़ हो रहा है, ये यहां आएगा तो सब गड़बड़ हो गया है। तो आपको पूछा इनकरेक्ट ऑर्डर, ये इनकरेक्ट ऑर्डर है, यहां देखें तो ऑर्डर करेक्ट है क्या? ये देखो C S three O C H two positive, ये तो रेजोनेंस हो रहा है, तो ये यहां गड़बड़ हो रहा है बेटा, incorrect order, 3 degree 2 degree, ये तो करेक्ट ऑर्डर है, ये आंसर नहीं होगा। यहां पर बैक बॉन्डिंग होगी ना, Vacant back bonding होगी, लेकिन ये गड़बड़ कर दिया यहां पर, यहां पर गड़बड़ हो गई, ये भी आपका हो गया इनकरेक्ट। तो आंसर क्या जाएगा? First, second and fourth, first, second and fourth. Which of the following compound is unstable at room temperature? This one, due to anti aromatic. ये रूम टेम्परेचर पर डाइमेराइज हो जाएगा बेटा, ये क्या होगा? रूम टेम्परेचर पर डाइमेराइज होगा। क्या होगा? ये दोनों कार्बन बॉन्ड फॉर्मेशन करेंगे और यहां पर भी, यहां पर भी बॉन्ड फॉर्मेशन हो जाएगा, यहां पर भी डाइमेराइजेशन हो जाएगा। तो anti aromatic compound room temperature पर क्या होते हैं? अनस्टेबल होते हैं। ये नॉन एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है, ये एरोमेटिक है। आंसर क्या आया? सेकंड बेटा। Among the following compound which is aromatic, 2 pi electron completely delocalized aromatic, 6 pi electron completely delocalized aromatic. यहां पर इसके पास क्या है? इसके पास वैकेंट पी ऑर्बिटल है बेटा, इसलिए यहां पर 6 पाई इलेक्ट्रॉन के साथ डीलोकलाइजेशन हो जाएगा। वैकेंट पी ऑर्बिटल है इसलिए 6 पाई इलेक्ट्रॉन के साथ डीलोकलाइजेशन हो जाएगा बेटा। 10 पाई इलेक्ट्रॉन, ये भी एरोमेटिक है। एरोमेटिक पूछा था आपसे, first second third fourth all are aromatic. Section D, integer type question है आपके पास। How many compounds are aromatic, कितने यौगिक एरोमेटिक हैं? एक तो ये रहा, इसको कंसीडर मत कर लेना, बेंजीन रिंग प्रेजेंट है ना, एरोमेटिक कैरेक्टर है इसमें। यहां पर भी ये एरोमेटिक कैरेक्टर वाला है, यहां पर भी ये 6 पाई इलेक्ट्रॉन के साथ एरोमेटिक है, यहां पर ये भी एरोमेटिक है, ये नहीं है, ये भी एरोमेटिक है, ये नहीं है बेटा, और ये भी नहीं है। एक्चुअली यहां पर हाइड्रोजन हाइड्रोजन एक दूसरे को रिपेल करेंगे, रिपेल करेंगे तो ये नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाएगा। नॉन प्लेनर होने से कंप्लीट डीलोकलाइजेशन नहीं होगा, तो ये नॉन एरोमेटिक कंपाउंड है, एरोमेटिक नहीं है, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। तो 1 2 3 4 एंड 5, आंसर क्या आया आपके पास? 5। ठीक है।
From the following compounds और आयंस, निम्नलिखित आयनों से identify value of x, x का मान ज्ञात करना है, where x is total number of electrophiles. X क्या है? इलेक्ट्रॉन स्नेहियों की कुल संख्या। इलेक्ट्रोफाइल्स क्या हैं? Electrophiles are electron deficient species, electron न्यून प्रजातियों को इलेक्ट्रॉन स्नेही अभिकर्मक कहते हैं। इनकम्प्लीट ऑक्टेट के साथ प्रेजेंट होता है, इनका अष्टक अपूर्ण होता है, इनमें वैकेंट ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है, रिक्त कक्षक उपस्थित होता है। तो देखें यहां पर ये आ जाएगा, ये नहीं होगा, ये आ जाएगा, ये नहीं होगा। CO2 electrophile होता है, ठीक है। कार्बीन, कार्बीन में कार्बन के पास सिक्स इलेक्ट्रॉन है, इनकम्प्लीट ऑक्टेट है, ये भी आ जाएगा और ये भी आ जाएगा। तो आंसर क्या रहा? वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो x का वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगा बेटा? सिक्स आ जाएगा। How many compounds are more acidic as compare to H two O? H two O से ज्यादा एसिडिक कौन होता है बेटा? फिनॉल होता है, इथाइल अल्कोहल नहीं होता, एसिटाइलिन नहीं होता, मिथेनॉल होता है। मिथेनॉल होता है। Methanol is more acidic as compare to water, but other alcohols are less acidic as compare to alcohol. Formic acid होता है, ये नहीं होता, ये भी नहीं होता, ये एसिड होता है। वन टू थ्री फोर, ठीक है। How many lone pair of electrons are delocalised, यानी कि ऐसे लोन पेयर आपको चेक करने हैं जो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, रेजोनेंस में पार्टिसिपेट करने वाले। ये नहीं होगा, डीलोकलाइज नहीं है, ये भी नहीं होंगे, ये भी नहीं होगा, ये होगा। तो हाउ मैनी लोन पेयर्स, कितने एकाकी इलेक्ट्रॉन युग्म, सिंगल, ठीक है। How many compounds become stable after deprotonation, विप्रोटोनीकरण के पश्चात कितने यौगिक स्थायी हो जाते हैं। इसको यहां से जब हटाओगे, विप्रोटोनेशन करोगे तो इलेक्ट्रॉन तो इधर आएंगे ना, तो यहां पर क्या चार्ज आ जाएगा? नेगेटिव। और नेगेटिव आने से ये देखो कैसा हो गया, एरोमेटिक, स्टेबल हो गया। विप्रोटोनीकरण के पश्चात कितने यौगिक स्थायी हो जाते हैं, how many compounds become stable after deprotonation. ये स्टेबल हो गया क्योंकि एरोमेटिक बन रहा है, ये भी स्टेबल होगा, क्यों? क्योंकि ये जब डीप्रोटोनेट होगा तो कार्बोक्सिलेट आयन बनाएगा और कार्बोक्सिलेट आयन में इक्विवेलेंट रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनती है, तो ये भी आएगा, ये भी आएगा। इसमें से अगर मैं यहां से हटा के देखता हूं नेगेटिव चार्ज, तो ये तो क्या बन गया, एंटी एरोमेटिक, तो ये तो नहीं आया। स्टेबल होना चाहिए था, स्टेबल नहीं हो रहा है। इसको हटाए यहां से, इसको हटा दिया, यहाँ नेगेटिव चार्ज एरोमेटिक, ये आंसर आएगा। अभी कैसा है ये बेटा, नॉन एरोमेटिक। अगर मैं यहां से H प्लस हटा देता हूं तो यहां पर लोन पेयर आ जाएगा। लोन पेयर आते ही देखो कैसे आएगा, मैं बता देता हूं आपको। जब आप इसका H प्लस हटाएंगे यहां से तो ये ऐसा हो जाएगा जो कि एरोमेटिक है, तो ये भी आएगा one two three four, one two three four. Answer क्या है आपके पास, फोर। क्लियर है? How many compounds और ions are not stabilized by resonance? Are not stabilized, प्राप्त नहीं करते हैं। देखो यहां पर रेजोनेंस नहीं हो सकता। ब्रिज, अगर रेजोनेंस करोगे तो डबल बॉन्ड बनेगा, और ब्रिज हेड कार्बन पर डबल बॉन्ड नहीं आता, प्लेनर ज्योमेट्री नहीं आती। उसकी कंडीशन होती है साइकिल में एट और मोर देन एट कार्बन होनी चाहिए, यहां ऐसा नहीं है। तो एक तो ये आ जाएगा, ये तो स्टेबलाइज हो रहा है, नेगेटिव चार्ज कार्बन से ऑक्सीजन पर आ रहा है, तो ये नहीं होगा। ये तो स्टेबल हो रहा है, ये तो स्टेबल हो रहा है ना, तो ये भी नहीं आएगा बेटा। ये इसमें कोई रेजोनेंस नहीं है, ये हो जाएगा। इसमें तो रेजोनेंस होगा, इसमें तो बेटा रेजोनेंस होगा ना, और स्टेबलाइज भी होगा, तो ये भी आंसर नहीं आएगा। वन प्लस वन टू, आंसर क्या रहा आपके पास, टू बेटा। ठीक है, आपसे पूछा है not stabilize. Identify total number of compound which have correct direction of inductive effect. Plus I effect electron को आगे की ओर मूव करवाएगा और माइनस आई विड्रॉ करेगा। देखें तो सी एच थ्री का क्या होता है, plus I, plus I effect क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ऐसे आगे की साइड में ट्रांसफर करता है, ये तो करेक्ट है। यहां पर इसका कौन सा इफेक्ट है बेटा, प्लस आई, प्लस आई है तो इसे ऐसा करना चाहिए था, ऐसा होना चाहिए था, लेकिन इसमें तो उल्टा है, ये तो आंसर नहीं आएगा। यहां पर इसका कौन सा इफेक्ट है, माइनस आई, यहां पर इसका कौन सा इफेक्ट है, minus I, minus I electron को विड्रॉ करेगा, तो यहां पर ऑर्डर ऐसा होना चाहिए था, ऐसे होना चाहिए था, उल्टा लगा रखा है, ये भी नहीं हो रहा है। यहां पर देखो, यहां पर देखो क्या हो रहा है, ये CO क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग है, तो इसके अंदर C S three C O C H two, तो इसमें ऐसा साइन होना चाहिए था, ये भी नहीं आ रहा है। तो आपके पास क्या आ रहा है, आंसर क्या आएगा, वन आएगा। How many alkenes from the following are more stable, तो इसमें क्या देखेंगे, हाइपर कॉन्जुगेशन यानी कि नंबर ऑफ अल्फा हाइड्रोजन, तो यहां ये अब अल्फा है, तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हैं आपके पास, थ्री। अब इनमें अल्फा हाइड्रोजन चेक करो बेटा, alpha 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 alpha, three plus three six, six plus four आपके पास टेन। यहां पर अल्फा अल्फा एंड अल्फा, दो हाइड्रोजन यहां पर है आपके पास, एक हाइड्रोजन यहां पर है और तीन यहां पर है, तो सिक्स अल्फा हो जाएंगे बेटा इसमें। इसको चेक करेंगे तो इसके रिस्पेक्ट ये भी अल्फा है, इसके रिस्पेक्ट ये भी अल्फा है, यहां पर वन हाइड्रोजन है, यहां पर भी वन हाइड्रोजन है, टू अल्फा। इसमें चेक करें अल्फा अल्फा एंड अल्फा, तो three plus two plus one six alpha. यहां पर चेक करें तो alpha alpha and alpha, three two five plus two seven alpha. यहां चेक करें तो आपके पास ये अल्फा तो है लेकिन यहां हाइड्रोजन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन यही है, तो अल्फा हाइड्रोजन कितने हुए इसमें, टू ही हुए। अब ये क्या कह रहा है, more stable than this compound, इससे ज्यादा स्थायी देखना है तो इससे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन होने चाहिए। इससे ज्यादा अल्फा हाइड्रोजन किसमें है, एक तो इसमें है, एक इसमें है, एक इसमें है और एक इसमें है। How many compounds, one two three four compounds. How many compounds, four compounds बेटा, ठीक है। How many of the following acids liberate CO2 from NaHCO3? तो ऐसे कौन कौन से एसिड हैं जो सोडियम बाइकार्बोनेट से रिएक्ट करके CO2 release करते हैं? ये करेगा, ये भी करेगा, फिनॉल नहीं करता बेटा, फिनॉल नहीं करता, लेकिन पिक्रिक एसिड करता है, क्योंकि picric acid is strong acid as compare to carboxylic acid. करेगा, ये नहीं करेगा। तो one two and three, answer is three, ठीक है। How many order are correct, कितने क्रम सही हैं? C C L three, C O O H, C S three, strong acid, ये तो सही है ना, क्योंकि सी सी एल थ्री का कौन सा इफेक्ट है, minus I, minus I effect क्या करेगा, एसिड स्ट्रेंथ को इंक्रीज करेगा, ये तो ऑर्डर सही है।
माइनस एम इफेक्ट, ये रॉन्ग है। ऑर्डर क्या होना चाहिए था? NO2 CN CHO, ये ऑर्डर होना चाहिए था, रॉन्ग हो गया तो ये ऑर्डर, ये भी रॉन्ग है क्योंकि मोर स्टेबल तो ये है, नंबर ऑफ पाई बॉन्ड ज्यादा है, ऑक्टेट कंप्लीट है। सिस टू ब्यूटीन स्टेबिलिटी पूछी है तो ये भी रॉन्ग है, trans two butene is always more stable. तो आपसे पूछा है करेक्ट क्रम, तो आपके पास आंसर क्या आएगा? वन। ठीक है। NO2 CN, how many groups can show plus I effect बेटा? प्लस आई प्रभाव, प्लस आई प्रभाव किसमें होगा? इसमें प्लस आई होगा, इसमें भी प्लस आई होगा और इसमें भी प्लस आई होगा। आंसर कितना आ जाएगा? थ्री। ये ग्रुप याद रखने होते हैं बेटा direct. How many groups can show plus M effect? ये प्लस एम शो करेगा क्योंकि इसके पास लोन पेयर है, ये भी प्लस एम शो करेगा, लोन पेयर है, ये नहीं शो करेगा, ये भी शो नहीं करेगा, ये शो करेगा, ये भी शो करेगा, लोन पेयर है, ये भी शो करेगा, लोन पेयर है, ये शो नहीं करेगा। ये प्लस एम इफेक्ट शो कब करते हैं, माइनस एम इफेक्ट शो कब करते हैं? If they are connected with conjugation, unsaturated system, अगर वो असंतृप्त तंत्र के साथ जुड़े हैं तब वो एम इफेक्ट शो करते हैं, रेजोनेंस इफेक्ट शो करते हैं। Plus M one two three four five, ठीक है। इन टू ब्यूटीन, टू ब्यूटीन बेटा, C S three C H double bond C H C S three, one two three four, S P three S P two S P two S P three, clear. अब स्टेटमेंट देखो, C one C two bond is S P three S P three, C one C two S P three S P three, गलत हो गया ये तो, गलत हो गया ना, S P three S P two है। C three C four bond is a S P two S P two, C three C four, C three C four, S P two S P two, S P two S P three है। ये स्टेटमेंट भी गलत है बेटा, यहां गड़बड़ हो गया ना। C one C two bond, C one C two bond is S P three S P two, बिल्कुल करेक्ट है। और यहां से कौन सा बॉन्ड बनेगा? सिग्मा बॉन्ड बनेगा, तो सिग्मा बॉन्ड बन रहा है, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। C two C three, C two C three, C two C three, S P two S P two बिल्कुल करेक्ट है, और सिग्मा बॉन्ड बना हुआ है, बिल्कुल करेक्ट है। S P two S P two से क्या बनेगा? सिग्मा बॉन्ड। तो इसमें कितने स्टेटमेंट करेक्ट हैं? दो स्टेटमेंट आपके पास करेक्ट है बेटा, ठीक है।
तो मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को अच्छे से क्वेश्चन समझ में आए होंगे। ठीक है, एक बार पेपर को दोबारा जरूर देखना बेटा। Thank you, जय CLC.